बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब? ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। Welcome करती हूँ मैं अपने चैनल में आपको Life with Fakhra में। सब ठीक ठाक हैं, मैं भी ठीक हूँ। और आज मैं आपके साथ एक गोश्त की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये देखें, हम लोग ना गोश्त इस तरह से बनाते हैं, पहले प्याज को अच्छी तरह से लाल कर लेना है, फिर उसके बाद गोश्त को उसमें डाल के ना तो उसको अच्छी तरह से पहले भूनना है जब तक वो घी नहीं छोड़ जाए। तो फिर उसमें बाद में ना हम इसमें जो मसाला वगैरह है, नमक और ना मिर्ची वगैरह फिर बाद में डालते हैं। और ये दूसरी साइड पे मैंने चने वगैरह भिगो के रखे हुए थे, ये देखें बॉईल कर रही थी ना इनको, तो फिर सालन बनाना था, फिर मैंने ये उसको उतार दिया, सालन बना के फिर उसको ऊपर रखूँगी, थोड़ा सा पानी ये भी सूख जाएगा। और ये दूसरी तरफ ये देखें मैंने घी रखा हुआ है पकौड़ों के लिए और वो भी बनाने हैं। और आज मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही थी कि आज ना जो मरियम और मुज़म्मिल है ना, उन्होंने पहला रोज़ा रखा था ना, माशाल्लाह माशाल्लाह से। उन्होंने पहले कभी भी रोज़ा नहीं रखा ना, वो अभी बारह साल के हुए हैं, तो बारह साल के बच्चे का रोज़ा जायज़ होता है। पिछले साल तो वो थे ही छोटे और वो बोलते थे, लेकिन हमने रखवाया नहीं था ना। तो अब की साल वो बोल रहे थे, तो मैंने कहा चलो अभी ये तो कुछ बड़े हैं तो रखवा देते हैं। तो हमने उन दोनों का ना, छोटा मुदस्सिर भी बोल रहा था, लेकिन उसका हमने नहीं रखवाया क्योंकि वो बहुत छोटा है अभी और उसकी ना तकरीबन दस साल का है। तो मरियम और मुज़म्मिल जो हैं उन दोनों का हमने रोज़ा रखवा दिया। और मुझे बहुत डर लग रहा था, मैंने कहा कि ये कहीं खोल नहीं लें और ना इसका सारा गुनाह मेरे सर होगा, लेकिन ये कि नहीं, उन्होंने ना बहुत अच्छे से रोज़े को निभाया। मुझे ये डर था कि मुज़म्मिल जो है ना वो खोल लेगा, लेकिन मरियम नहीं खोलेगी ना, मरियम ज़्यादा पक्की है और वो नहीं मानती है ऐसी चीज़ों को। तो फिर इसी ये कि दोनों ने नहीं खोला। शाम को उनका बहुत अच्छे से ना, शाम को काफ़ी उनके होंठ वगैरह सूखे हुए थे, तो ना जो मुज़म्मिल है दोपहर को अपनी दादी माँ को बोल रहा था कि मम्मा मेरे ना दिल को पता नहीं क्या हो रहा है। तो फिर मम्मा ना दादी माँ ने बोला कि आप नहा लो, मैंने भी कहा कि आप नहा लो ना। तो फिर नहा के आके सो गए। तो फिर वो शाम में ही उठे। तो माशाल्लाह माशाल्लाह से दोनों ने रोज़े रखे, बहुत हमें खुशी हुई। तो उनके लिए हमने फिर, मैं इसीलिए ही आपके साथ अफ़तारी शेयर करी। वैसे तो मैंने उस दिन से कोई अफ़तारी शेयर नहीं की, तो फिर उसके लिए हमने है ना, वैसे तो हर चीज़ रोज़ाना ही बनती है, लेकिन उन उनके लिए हमने कुछ ज़्यादा एहतमाम किया कि वो छोटे छोटे से हैं और उन्होंने आज रो, रोज़ा रखा है ना। तो फिर उनके लिए मैंने चने वगैरह भी बनाए, पकौड़े बना के, फिर ये आलू के चिप्स वो बहुत शौक़ से खाते हैं, फिर उनके लिए मैंने आलू के चिप्स भी बनाए और साथ में हमने चिकन मंगवाया और चिकन भी बनाया और फ्रूट वगैरह भी। वैसे तो रोज़ ही आता है, लेकिन वो कह रहे थे कि मम्मा हमें स्ट्रॉबेरी भी खानी है। और मरियम जो है ना स्ट्रॉबेरी की बहुत ज़्यादा ना शौक़ से खाती है स्ट्रॉबेरी। तो फिर उनके पापा गए हुए थे अभी स्ट्रॉबेरी लेते, वो नहीं लेके आए थे और दूसरा फ्रूट जो है ना वो ले आए थे। तो फिर वो स्ट्रॉबेरी का बोले, फिर दोबारा गए तो उनके लिए स्ट्रॉबेरी लेके आए। तो ये देखें, ये हर चीज़ मैंने बना के ना तैयार की हुई थी सबके लिए। तो ये चने थे, ये भी बनाए थे और कुछ लोग जो है ना चने भून के बनाते हैं, लेकिन हम जो है ना इस तरह से बनाते हैं, आलू बॉईल करके उसमें डाल के और प्याज काट के ना वो भी उसमें इस तरह से डाल के तो फिर हम ना बनाते हैं। तो आप लोगों ने भी ज़रूर हमें ना रेसिपी शेयर कीजिएगा कि आप किस तरह से बनाते हैं। या पानी बनाना था उसके लिए मैंने चीनी डाल के उसमें रखी हुई थी, मैंने कहा सारा काम करके फ़ाइनल करके तो फिर उसके बाद हम ना पानी बना लेंगे। तो फिर मैंने जो है ना टाइम भी बहुत कम था, फिर जल्दी जल्दी सब कुछ मैंने काटा और ना ना रोज़े में टाइम भी थोड़ा कम रह गया था और सब लोग बहुत खुश थे। तो मैं चाहती थी आप लोगों के साथ जब हम अफ्तारी करने बैठे वो भी शेयर करूँ, लेकिन क्या है कि हमारे घर में मेरी सास ससुर और मेरे देवर होते हैं, सब इकट्ठे बैठ के रोज़ा अफ्तार करते हैं। तो इसीलिए फिर मैं ना सबकी वीडियो नहीं बना सकती क्योंकि सब लोग, कुछ लोग वीडियो बनाना नहीं अच्छा समझते, तो इसीलिए फिर मैं नहीं वीडियो शूट ही नहीं करती हूँ वहाँ पे। तो ये जब मैं इफ्तारी बना रही होती हूँ और कर रही थी तो फिर मैंने कहा कि चलो अभी वीडियो शूट करके मैं अपने व्यूअर्स को बताती हूँ कि है ना आप लोग दुआ कीजिएगा कि मेरे बच्चों ने माशाल्लाह माशाल्लाह पहला रोज़ा रखा है और उनको अल्लाह आगे भी तौफ़ीक दे रखने की। और ना मरियम तो बोल रही थी कि मम्मा मुझे ना फिर तो रखना है रोज़ा ना, तो मेरा रखवाना, तो मैंने कहा चलो सही है मैं आपका फिर रखवाऊँगी, लेकिन अभी देखते हैं कि दोबारा उनके दादा अबू बोल रहे थे कि नहीं ना ये अभी छोटे हैं तो आप नहीं रखवाना, तो मैंने कहा नहीं चलो बोल रहे हैं तो फिर जुमे के दिन रखवा देंगे क्योंकि अभी छोटे हैं बच्चे, तो फिर इस तरह से। तो फिर ये साथ उनके लिए मैंने ना सेवइयाँ बनाई। मैंने कहा क्योंकि बच्चा बहुत खाया तो उन्होंने बिल्कुल भी ना हाँ, नहीं जाता, जब रोज़ा इफ्तार बंदा करता है तो कुछ भी खाया नहीं जाता, पानी पी कर ही पेट भर जाता है। लेकिन ये कि उनके दादा अबू बोल रहे थे कि इनके लिए हर चीज़ बनाओ ना, क्योंकि मेरे ना पोते पोती पोते ने <laughs> पहला रोज़ा रखा है, तो इसलिए वो बहुत खुश थे दादा और दादी अम्मा इनकी। तो वो तो कह रहे कि इनकी तारीख़ भी लिखो कि इस तारीख़ को इन्होंने पहला रोज़ा रखा है ना। <laughs> और माशाल्लाह माशाल्लाह से सारे बहुत खुश थे कि ना छोटे छोटे से हैं और उन्होंने रोज़ा रखा है। तो फिर ये देखें सारी सेवइयाँ मैंने अच्छी तरह से इनको पहले भूना, भून के फिर इसमें दूध डाला। और वो दूध वाली मैं कह रही थी कि बनाती हूँ, लेकिन बच्चे कह रही थी कि मम्मा नहीं दूध वाली नहीं बनाना, वैसे तो दूध वाली वो बारी बारीक सेवइयाँ जो होती हैं दूध वाली बहुत मज़े की बनती हैं, उनमें थोड़ा सा ना लज़ीज़ा खीर डाल लेना तो और भी ज़्यादा मज़े की बनती हैं। थोड़ा सा कस्टर्ड डाल के थोड़ी सी लज़ीज़ा खीर डाल के बनाएँ तो। लेकिन बच्चे कह रहे थे कि मम्मा नहीं ये वाली बना के दो, साथ में ना बच्चों को थोड़ी खांसी भी आ रही थी तो ये वाली सेवइयाँ जो है ना खांसी आए तो बना के खाएँ तो कहते हैं कि है ना शफ़ा मिल जाती है, तो इसीलिए फिर मैंने ये वाली बनाई थी दूध वाली। तो वैसे खांसी पे वैसे ही दूध वाली सेवइयाँ जो नहीं अच्छी नहीं होती हैं। तो इनको मैंने सारे को अच्छी तरह से भून कर ना तो फिर इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया और सेवइयाँ भी बन के तैयार हो गई थी और सब लोगों ने बहुत ना मज़े से खाई। तो अभी ये देखें ये सारी मैं इनको भून के अच्छी तरह से तैयार कर लूँगी। और आप लोगों ने मुझे मैं कमेंट में ज़रूर बताना है कि आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा और ना सिलाई की वीडियो कैसी लगी, सिलाई की वीडियो। और मैं बहुत ना शुक्रगुज़ार हूँ अपने बहन भाइयों के, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है मुझे। आजकल मेरे माशाल्लाह माशाल्लाह सब्सक्राइबर भी बहुत जल्दी से बढ़ रहे हैं। बस अल्लाह खैर करे वन के सब्सक्राइबर हो जाएं तो फिर हम इंशाअल्लाह पार्टी करेंगे और आपके साथ पूरे व्लॉग बना के अपलोड करेंगे ना। तो ये तो चीनी थी और फिर थोड़ा सा मेवा था और ठूठी थी वो खोपरा ना, तो उसको भी मैंने काट के रखा हुआ था। और मैं थोड़ा सा ना नमक भी डालती हूँ इसमें, मीठा जो भी होता है ना, चावल वगैरह भी बनाती हूँ तो मैं उस पर भी नमक डालती हूँ, उससे ना बहुत अच्छा ना मज़े के लगते हैं। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपने ट्राई किया कि नहीं। और प्लीज़ प्लीज़ चैनल पे अगर कोई न्यू है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और आगे शेयर कर दें और बेल आइकन का बटन लाजमी दबाएगा ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल जाए। और ये देखिए मेवा था, इसको मैंने अच्छी तरह से धो के इसकी जो ना पीछे ये डंडियाँ छोटी छोटी लगी हुई थी, इनको अच्छी तरह से मैंने ना पानी डाल के अच्छी तरह धोकर साफ़ कर लिया था। और फिर मैंने इनको उसमें ना डाल दिया, ऐड कर दिया और बहुत मज़े की सेवइयाँ बन के ये देखें तैयार हो गई थी। और अब आप मुझे दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक और दुआओं में मुझे रखिएगा याद। और आप लोगों ने मुझे, आप किस तरह से सेवइयाँ बनाते हैं आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना है। और मुझे अब दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।